अच्छे दिन का वादा करके ये भारती जनता पार्टी सरकार में आई अच्छा दिन तो आ गया और 2014 के बाद आज तक अच्छे दिन का शायद ही इन्होंने इस जूमले का प्रियोख किया हूँ 2019 के चुनाव से पहले एक वादा जरूर किया एक और ख़ाब दिखाया देश की जनता को कि हम एक न्यू इंडिया बनाएंगे और 2022 जब भारत देश की आजादी को 75 साल हो जाएंगे तो अमरितकाल आएगा न्यू इंडिया आएगा और हम ये बड़ी चीजे करेंगे अब 24 का चुनाव आ गया कम से कम 24 के चुनाव से पहले जो न्यू इंडिया का वादा था और 25 बड़े वादे जो इन्होंने किये थे कि हम 2022 तक ये हासिल कर लेंगे उसका आंकलन होना चाहिए आज मैं वादा बनाम वास्तविक्ता की वादा बनाम सच्चाई की पूरी सूची लेकर आया हूँ और आपके सामने रखना चाहूँ पहला वादा था कि 2022 तक भारत देश 5 ट्रिलियन डॉलर की एकॉनमी बन जाएगा आज हम सचाई ये है कि उस वादे से बहुत कोसो दूर है और सवाल ये नहीं है कि 5 ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी भारत बनेगा कि नहीं बनेगा अगर सरकार अपनी उंगली भी ना उठाए तो भी हम बन जाएंगे लेकिन सवाल ये है कि बनेंगे कब 2027 में, 28 में या 30 में लेकिन वादा पूरा नहीं हुआ दूसरा वादा किया कि हर भारतिये के पास एक बैंक अकाउंट, लाइफ इंशोरंस, एकसिडेंट इंशोरंस, पेंशन और रिटायर्मेंट प्लैनिंग सेवाएं होंगी 2022 तक सरकार की, अपनी रिपोर्ट ये बताती है, सचाई दिखलाती है, एकनॉमिक सरवे 2022 की, कि हर 100 लोगों में मात्र तीन लोग ऐसे हैं, मात्र तीन लोग, जिनके पास लाइफ इंशोरंस है, और हर 100 लोगों में मात्र एक आदमी, एक औरत ऐसी है, जिसके पास अतिरिक्त एकाउंट डॉर्मेंट हो गए, तीसरा वादा जो इन लोग ने किया था, वो था कि किसानों की आए को 2022 तक दुगना कर देंगे, अब इस वादे की बात भी नहीं करते मैम, और आए तो छोड़िये, किसान का कर्जा दुगना करने का काम पिछले 5 सालों में सरकार ने किया, पिछले 18 quarters की सबसे lowest growth agricultural sector में इस quarter में देखी जा रही है, जो चौका देने वाले आंकडे हैं, चौथा वादा जो किया था, वो था कि 2022 तक हर भारतिये के पास अपना घर होगा, सचाई आप जानती है कितने भारतियों के पास अपना घर है, घर तो आम आदमी का घर छोड़ि चाले होगा, यानि कि access to toilet होगा, अगर ये वादा पूरा हो गया होता, तो open defecation भारत में बढ़ता नहीं, और National Family Health Survey का report ये नहीं बताता कि लगभग 20 प्रतिशत Indian households आज ऐसे हैं, जो बिना toilet facility के जी रहे हैं, और जहां जहां एक कमरे का नाम के वास्ते toilet बना भी दिया, वहा भारतिये के पास 24 घंटे सातों दिन बिजली होगी, 24-7 electricity, दिली में अर्विंद केजरिवाल को छोड़ कर, किसी एक सूबे में भी अगर 24-7 electricity आती है, भारत देश में तुम्हें चुनौती देता हूँ, सरकार के मंत्री मुझे बताएं आज, 24-7 electricity के लिए आपको उत्तर प के पावर कट लग रहे हैं, सात्वा वादा, every household will have LPG cylinder, 2022 तक हर घर के पास LPG cylinder होगा, वास्तविक्ता ये है कि LPG के प्राइस बढ़ गए, सबसिडी बंद हो गई, और उजवला योजना के जो लाभारती थे, आज वो एक बार cylinder refill कराने में भी उनकी ना नहीं आदा जाती है, जेब पे इतनी डकैती डाली जा रही है, आठवा वादा था, every Indian in rural areas will have a water connection by 2022, मानिय सांसर जी, डकैती शब्द सुबर पर, अच्छा मैं उसको विड्रॉ करता हूँ, डकैती शब्द को विड्रॉ करता हूँ, आठवा वाद ये के पास, जो ग्रामीर इलाकों में रहता है, 2022 तक अपना पानी का connection होगा, सरकार के खुद के मंत्री ने, अप्रेल 2023 में, राजसभा के पटल पर जवाब देते हुए, बताया, कि 40 प्रतिशत से ज्यादा ग्रामीर परिवारों, rural households के पास, आज भी tap water supply नहीं आता, नलके म malnutrition मुक्त हो जाएगा, यानि कि कुपोशन भारत देश से 2022 तक खतम हो जाएगा, गायब हो जाएगा, सचाई ये है, कि आज child malnutrition में भारत देश दुनिया के मुकाबले सबसे खराब स्तिती में खड़ा हुआ है, और global hunger index बताती है, कि 121 देशों में भारत की ranking 107-108 पे अबादी, healthy food, healthy food afford नहीं कर सकती, यानि कि लगबग 100 करोड के आसपास लोगों के पास insufficient nutrition पहुच रहा है, ये सच्चाई है, दसवाव आदा किया, कि हर gram पंचायत के पास अपना fixed broadband internet connection होगा 2022 के, 22 आते आते, सच्चाई ये है, कि आज तक broadband internet connection की जो स्तिती, rural areas में है, उसका ए अबग 65% आबादी हमारे देश की गाउं में बसती है मैं, लेकिन वहाँ broadband internet अभी तक gram पंचायतों के पास नहीं पहुचा, 11 वादा किया था कि 100% digital literacy 2022 तक आजाएगी, सच्चाई ये है, कि NSSO का data आपको बताएगा, कि अभी आप अपना आधा लक्ष भी पूरा नहीं कर पा आएंगे, देश की सहर कराएंगे, लेकिन तारीक नहीं बताएंगे, आगे चलता हूँ, 13th promise जो भारत सरकार ने किया था अपनी report के माध्यम से, वो ये था कि 2022 तक रेल दुरगटना में मरने वाले लोगों की संख्या को हम शूनने कर देंगे, यानि कि एक भी मौत नहीं हो आए, चौदवाँ वादा किया था कि ग्रोथ रेट इन मैनुफैक्टरिंग सेक्टर विल डबल बाई 2022, लगबग 14 प्रतिशत के आसपास हम लाके खड़ा करेंगे, 14 प्रतिशत तो छोड़ी है, पिछले दो वितिये वर्षों से 5 या 6 प्रतिशत पे हम मन रा रहे हैं, RBI क अपना खुद का टारगेट साड़े 6 परसंट पर है, 15 वादा कि 20 medical free zones बनाएंगे to attract medical tourism, सिरफ वादा था, कोई delivery नहीं, 16 वादा किया, 100 new tourist destination बनेंगी, under developed इलाके में, सिरफ वादा था, कोई काम नहीं किया, 17 वादा था, 10 नए innovation district बनेंगे, जहांपे entrepreneurs, designers, live, work and play की नीती के तहत काम पर कर पाएंगे, सिरफ वादा था, कोई काम नहीं किया, 18 वादा, manual scavenging से होने वाली मौतों को हम शूनने पर लाका खड़ा कर देंगे, 2022 तक manual scavenging will be eradicated, सचाई ये है कि मंतरी जी खुद अपने जवाब में सदन में बताते हैं कि पिछले 5 सालों में 339 deaths septic tanks में हु नहीं है, 19 वादा कि proportion of formally skilled labor to workforce हम बढ़ा कर 15% कर देंगे, सचाई ये है कि 2023 खतम होने को आ रहा है, 15% तो छोड़िये formally skilled labor, हम आज 5% पे 5% पे मंड़ा रहे हैं, जहां UK में ये आंकड़ा 68%, जर्मनी में 75%, US में 52%, जापान में 80% है, भारत देश 5% के आसपास खड़ा हुआ है 20 वादा किया था कि नई नौकरियां देंगे, 3 million jobs in healthcare, 40 million jobs in tourism, 5 million jobs in mines and minerals, नौकरी के तो जितनी बात करी जाए उतनी कम है, मिलनी के बजाए नौकरियां जा रही है, 21 वादा, single plastic use ban हो जाएगा 2022 तक, notification लाकर ban तो कर दिया, लागू कितना हुआ, ये मैं सरकार से पूछना चाहत 14 million ton plastic इस साल भी हिंदुस्तान में यूस किया गया, 22 वादा बस समाप कर रहा हूँ, इंपोर्ट जो है, crude oil के और gas के, वो 10 प्रतिशत से घटा दिये जाएंगे, 2022 आते आते, 10 प्रतिशत तो छोड़िये, crude oil की जो हमारा बिल है, import bill उसके चलते, वो double हो गया, gas, crude, सब की imports भा 20 वादा कि नैशनल हाईवे की लेंथ को बढ़ा कर हम 2,000,000 किलोमीटर कर देंगे, सच्चाई ये है कि 2,000,000 किलोमीटर तो छोड़िये, 30 नवेंबर 2022 को गवर्मेंट का अपना आंकड़ा बताता है कि हम लगबग 1,44,000 किलोमीटर के असपास खड़े हैं, यानि कि इस देचे आजाएगा PM 2.5 का लेवल, सचाई ये है कि आज भी पूरा उत्तर भारत गयास चेंबर बना हुआ है, इसके एवल दिल्ली चंद्रिगड नहीं, लखनौग वारानसी में भी वायू प्रदूशन है, सरकार को इसका समाधान धूनना चाहिए, और 25 और आखरी वादा किया था, कि we will achieve a doctor population ratio of at least 1 is to 1400 and a nurse population ratio of at least 1 is to 1500, ये वादा पूरा करने में भी फेल रही, सचाई ये है कि primary healthcare center हो, या CHCs हो, इन सब में doctors, nurses की shortage है, बढ़ाना तो दूर, जो जादा, जो existing centers हैं, उसमें भी आज फोर्स नहीं, और आगरी में, आंत में बस इतना कहूंगा, कि 25 वा ये बड़े वादे हम 2022 तक पूरे करेंगे, इन 25 में से एक वादा भी पूरा नहीं किया, अब क्या मूँ दिखाकर ये 2024 में लोगों से वोट डालने जाएंगे, कोई साधारन आदमी, अगर वादा करकर वादा खिलाफी करता है, तो उस पे कारवाई होती है, उस पे पर्च आग रिया, जैहिन, जैभारत!